नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर अम्रिस्तर के स्प्रिंग डेल सेनियर सेकेंडरी स्कूल को बम से उडाने की धमकी का आया मैसेच पुलिस ने स्कूल के दो छात्रों के खिलाफ मामला किया दर्ज एक के पिता को किया ग्रिस्ता अमिस्तर के वेरका में एक निजी स्कूल के प्रिंसिपल पर दादा और पोते के साथ मारपिट के लगे आरोप प्रिंसिपल ने आरोपों को सिरे से नकारा जिला जालंधर प्रशाशन की और से गुरु गोविन सिंग स्टेडियम में जंगे सारागडी नाटत का किया गया आयोचन जालंधर वासियों को करवाया वीरों की शाहदत से अवगत गत दिनों अमरिसर के डियेवी पब्लिक स्कूल को बम से उडाने की धमकी देने के बाद पूरे अमरिसर शहर में डर का महौल पैदा हो गया था जिसके बाद पता लगा था कि स्कूल के विद्यार्थियों के और से ही ये शरारत की गई थी जिसके बाद एक बाद फिर अमरिसर के फतेगड चूडियां स्थित स्प्रिंग डेल सीनियर सेकेंडरी स्कूल को बम से उडाने की धमकी का मैसेज सामने आया है इसके बाद पुलिस प्रशाशन हरकत में आ गया है पुलिस प्रशाशन की और से स्कूल के बाहर चौकसी बढ़ा दी गई है जिसके बाद थाना सदर की पुलिस ने इस मामले को सुलजा दिया है लेकिन इस बार पुलिस ने पिछली बार इस्तमाल की गई नर्मी की जगे सक्त कारेवाही की और इस बार धमकी भरा मैसेज भेजने वाले दो चात्रों के पिता को ग्रिफतार कर लिया है इस समंद में जानकारी देते हुए डी एसपी मुखविंदर सिंग बुलर ने बताया कि जाच में पता चला है कि स्कूल को बम से उडाने का मैसेज दस्मी के दो चात्रों ने भेज़ जा था जिसका उदेश्य स्कूल में चल रही परिक्षाओं को रद करवाना था और 16 सितंबर चुटी दिलाना था क्योंकि उस दिन गनित की परिक्षा थी जिसके बाद दोनों चात्रों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है जिसमें एक चात्र के पिता रोहित मरवाहा को ग्रिफ्तार कर लिया गया है क्योंकि जिन नंबरों से ये संदेश फ़लाया गया था वे उनके नाम पर थे अमडिस सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट प्लीस नों एक इंफर्मेशन आई सी कि स्प्रिंग डेल स्कूल नों जड़ा तरीक नों है अच्छा सी फोर थे बामल लगा के जड़ाया जाएगा और इनों बड़ा सीरिसली लेंदे हुए मानजयों कमिशनर साम ने जड़ी मेरी ड्यूटी ले आई जो साड मेरे अंडर एसीपी नौर्थ और साइबर साहल ने बड़ी जल्दी जड़ाय केस नों सी क्रैक किता है और इस अनुए पता लगा है विस ओड़ा तरीक नों थे मैस दा एक्जाम सी का और उननों कैंसल करवा उनली बच्चेया ने जड़ा इस सारा ड्रामा कीता सी का पर इंफर्मेशन दे आरते जड़ाय केस रिजिस्टर कर ले गया केस रिजिस्टर कीता है अंडर सेक्शन एक्सो त्रविंजा ए पांच सो पांच सो साथ आई पीसी और च्याठ एफ आइटी एक्ट देता है जड़ा केस असी ताना सदर चे दो सो बाठ नमबर रिजिस्टर कीता है जी दिवेच दो बंदिया नों जिनने देना हमते सेम है उना नो रेस्ट कार ला है एक दीदा गिर्फतारी पाती है दूसरे दिया जैसी पुछ वेच कर रहे हैं अमरिस्टर के अधीन आते वेरका में एक निजी स्कूल के प्रिंसिपल द्वारा पोते और दादा की मारपीट करने का मामला सामने आया है इस मारपीट में दादा ज स्कूल में पढ़ते हैं गद्वस दोनों बच्चे स्कूल गए थे चुटी होने के बाद जब बच्चे घर आय तो रमन कुमार के हाथ की उंगलियां सूजी हुई थी और वे दर्द से करा रहा था जब इसके बारे में उससे पूछा गया तो उसने बताया कि स्कूल की प्र पेरेंट्स मिटिंग में आपने यूनिफॉर्म पहनने के बारे में उन्हें क्यों नहीं बताया अगर वह बताते हैं तो वह बच्चे को यूनिफॉर्म पहना कर भेज दिया इसी बात को लेकर प्रिन्सिपल ने बहस करते हुए गाली व्होच करना शुडू कर दिया जब प्रिंसिपल के ऑफिस से बाहर आ गए तो पीछे से प्रिंसिपल और उसके साथियों ने उसे गले से पकड़ कर जमीन पर फेंक दिया और लात घुसे मारने शुरू कर दिये जिसके बाद बड़ी मुश्किल से जान बचा कर वहां से भागे वहीं मारपीट के दौरान उनकी दो पसलियां तूट गई मारपीट के बारे में उन्होंने तुरंत पुलिस को सुचित किया लेकिन दो दिन बीच जाने के बाद भी पुलिस ने कोई कारेवाही नहीं की इसलिए उन्होंने पुलिस प्रिशाशन से मांग की है कि प्रिंसिपल पर बंती कारेवाही कर उन्हे वहीं जब इस समंध में स्कूल के प्रिंसिपल से बात की गई तो उन्होंने अपने उपर लगे सभी अरुपों को नकारती हुए कहा कि उन्होंने किसी के साथ कोई मारपीट नहीं की उल्टा रमेश कुमार ने उनके ऑफिस में आकर उनके साथ दुर्व विभार किया है उन् उन्होंने कहा कि दोनों पक्षों की और से उनके पास शिकायत आई है मामले की बारिकी से जांच करने के बाद जो भी दोशी पाया गया उनके खिलाफ बंती कारेवाही की जाएगी अमरी सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट मास्टर ने मैं इस कुड़े जाना मैं गए कर तक किंदा नहीं मनों पुट्या गवाम गवा चाल ठीगा मैं जाना मैं गया जाए मैं पुछा मैं सर इन वेड़ेनों क्यों तुसी मारे लगिया तड़ा कोई कपासा निए निवारेगा तानुसारे कैस थाड़े पैसे यां एक देन ताडिपीशनी लेड़ो रही ही तो इस अंदसो नहीं जे तुब चाता डाइस तरह करेगा जूनिफॉम पागा गाएगा इकुटने कुट नहीं पर इस गालतों के सार मैं काफी देर तो कह रही है थी का के प्रपर जुनिफॉम पागा यह व इन डिसीप्रेट का रहें पेरेंट्स नूँ और अडी बच्चे अनु सारें प्रेर दे चुई किया पर उन्नाने मेरी घालनी मनि मैं चेड़के शब्सक्राइब क्लास पे तुम बार आशी तेरे नाल बार विखना मैनू ओफिस जो बार उना ने बलाया उना ने मुन तकाव लगाया ता साधेलों में तका लगा ओडेग पे डिगण करके हो यह सार बंदा कोई भनी सिगा सार एक टीचर मतलब जड़े हुंदे या टीचर सारी इथे सिगे ते होड़ सारा गड़ी के इतिहासिक युद्ध की शहादत की 125 वी बरसी के अफसर पर जिला प्रशाशन की और से गुरु गोविन सिंग स्टेडियम जानंदर में पंजाब आर्ट थेटर के नाटक जंगे सारा गड़ी का आयोजन किया गया जिसमें सारा गड़ी के योधाओं की वीर्ता से जिला निवासियों को अफगत करवाया गया 6 घंटे की लंबी लड़ाई की गाथा को दर्शाया गया इस मौके पर विधायक शीतलंगुराल विधायक रमन अरोडा जिलादी जस्प्रीट सिंग आम आदमी पार्टी की राज्य सचिव राजविंदर कौर ने बड़े ही उत्साप उर्वक नाटक को देखा और प्रशा एक ऐसा जंदर सी जो वार्स ओड भाशान शीश्या दे निश्कार्या राही सुझेहा पेजदा सी एसलई बरतांवी पाजवास्ते सारा गड़ी एक एहम रणितक पोस्ट सी एसलई सारा गड़ी भी विवाज़त लें मोर्चे तिन बसे यानि पूरब पच्छों ते उत्त पर वन ही बड़ा गेशन सारा गड़ी श्ताय नात द्वी सिख फॉझी ते एक लांगरी वी कमानड हौल दार इशर सिंगोल यानि मेरे कोट सी मुख माला आई जैत जै़ी ही पापूना माला महोय द आल्या धिकलाक डिंगलाक न चले दुझी कर मितरा न चले आयए तार्या विजफों परती कॉन समेर खंडे डी बतब आल आ हम रहाँ छखियां से से ते खसन खादे सी कि आपड़े भर्दली जान तक कुर्बान कर दियाना नाम नमक दे निशान तिनों चीजान दी हिपासद करना हार अजीदा तर्म है लग कर दिया शतीर यानू अगल लग कर तारण किले नी चाहत देखी पई आपर सारा गड़ी में स्तायनार चर्टी सिख्डा अखीद्रा सूर्मा गुर्मुक सिंह में शहीती पादे जेले बात तुमें परवा हुंदे ओयो हस्ते आज जानावार देने बठिंडा की एक घर में पाले हुए जर्मन शेफर्ड कुत्ते ने घर में रहे ग्यारा वर्षिये बच्चे को बुरी तरह से नोच डाला जिसे बठिंडा के सिवल अस्पताल में दाखिल करवाया गया इस मौके पर बच्चे के पारिवारिक सदस्यों ने बताया कि उनके बच्चे को घर में रखे जर्मन शेफर्ड कुत्ते ने नोच लिया जिस कारण बच्चे की दाई बाजू से मास का पूरा टुकडा नोच लिया गया है जिसे उपचार हेतू अस्पताल में भरती करवाया गया है जहां डाक्टरों द्वारा बच्चे का उपचार किया जारा है बठिंडा से हल्चल के लिए नरेश कुमार की रिपोर्ट अमनिसर में संगरूर से सांसद सिम्रन जीत सिंग मान की और से प्रेस वारता की जा रही थी कि इस दौरान सिम्रन जीत सिंग मान की पीछे खड़े उनके समर्थकों में से किसी एक के मोबाइल पर रिंग बज उठी जिसके बाद सिम्रन जीत सिंग मान गुस्ते में आ गए और प्रेस वारता के दोरान ही अपने समर्थकों को धक्के मार कर कैमरे से आगे से पीछे हटने के लिए कहां इसके साथ ही सिम्रंजीत सिंग मान ने ये भी कहा कि अगर अब किसी मीडिया कर्मी या किसी समर्थक का फोन आता है तो वे प्रेस वारता को बीच में ही चोड़ कर चले जाएंगी जिसके बाद वहां मौजूद हर एक व्यक्ति द्वारा अपना मोबाइल फोन साइलेंट मोड पर लगा दिया गया अमनी सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट साड़ी स्टीपी सी बनी सिगी इनिया करबानिया तो बाद महनतां तो गुर्द बारे छड़ाए गे सी इनन नहीं ते आनना लोग बोर रहे ने तुम भी बटन बंद कार वे तो चलो पिछे चलो अदर और यार एक कमेंटर देंती है सारा नूँ भी यार तुसी प्लीज तुसी करना तर गिट आउट दोने रात बंद कार ले जी अपने फोन प्लीज जाए दसां दसां मिंटा दिविज सारी गल राम नल हो जड़ी है बार बार कहना पह रहे है यार प्लीज कि पंद्रा त्रीक नू दुनियाच जे फ्लेर वज्या नहीं टेलिफोन फिर मैं बंद कार देनी है तो नुचंगी लगे जा माण लगे जो करके मैं भी अपना बंद कीता होया आम आदमी पार्टी अब जहां पंजाब से आगे बढ़कर हिमाचल प्रदेश और गुजरात जैसे राज्यों में भी अपने होमवक पर लगी हुई है तो वहीं दूसरी तरफ पंजाब में आम आदमी पार्टी के नेता अब पूरी तरह से आने वाले नगर निगम के चुनावों के लिए कमर कसकर तयार है जिसके चलते आप पार्टी के नेताओं को विधाईकों की और से दूसरी पार्टी के नेताओं और कारेकरताओं को पार्टी में शामिल किया जा रहा है इसके चलते जालंदर में आम अदमी पार्टी ने भारतिय जन्ता पार्टी को एक बड़ा जटका दिया है जालंदर में पंजाब सरकार के निकाय मंत्री इंद्र बीर सिंग निजर की अध्यक्षता में भारतिय जन्ता पार्टी के कुल 68 कारेकरता भाजपा छोड़ आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए हैं जिसमें नगर निकम के कई पार्षद भी शामिल है इसमें लगभग कई कारेकरता और नेता जालंदर वेस्ट इलाके से हैं वही भाजपा पार्टी छोड़ कर आम आदमी पार्टी में शामिल होए नेताओं ने कहा कि भारतिय जन्ता पार्टी में कुछ लोग ऐसे है जो दू अंकज शर्मा की रिपोर्ट मंतरी जी मैं अपने वनलों और साथी जारी ही टीम वनलों तो अड़ा बहुत अन्वाद करता है कि चुसी अज साठे सारे आंदा है और मैं यह सीदा को अनुवादा करता हूं कि पूरे तन मन तन देनाल असी सारे रल मिलके आम आदमीदा जड करांगे ताकि आनवला जड़ा समय है वो साड़े पंजाब दे लई साड़े देश दे लई बहुत ही सुनेरा पर वेक्ष जो अर्वेंद केजरी वाल जीदा सुपनाव है कि साड़ा देश तरक्की करें और सारी दुनिया दे वेचे साड़े देश दा जड़ा पर्चम लगा इसलिए जड़े तो अंडे संझी सारे राल मिलके तो आड़े से योल डे नाल और जड़े शियरवा डे लगार मेंब करांगे में अपने भल ईगलोर अपनी साड़ी टीम वल लो और सारी जड़े आमाडमी पार्टी सीओ लिड़शिप आई साड़भावाई आ गया जड़ कारे करता हूं था मान वदान लेया तो अडिसारे आदा दिलों बहुत बहुत अन्वाद और जड़े मंगल प्रदान ने थो ले पर दो दूदे प्रदान सी गे इवन जड़े ना दे बूत इंचाज सी गे वो सारे जोइन कर गे सानुवा ज़े सो साड़े प्रवाज बहुत वादा हुआ है और एक क्यों आए ने जले साड़े सिटिंग एमेले ने दोनों रहमन रुराज जी शीतन रुराज जी ए देख रहे कि किस तरह नो पार्टी ने इज़त देता मान देता किस तरह एक आम वरकर नो सीड़ देती जताया एमेले बना है और रिस्पेक्ट मिल दी पूरिया नो सब देखते हो है और नीतियां देखते हो है सड़े सुप्रीम हो दिया अर्विन के जिवाज जी दिया और परवंदमान दी इमांदर ही देखते हुए इस सब जॉइन की तेने आज चलिया से पॉल्सिया पिछले दिन लेके हैं कि जितना सी राशिन जड़ा हों करकर पहुंचा करेगा जड़े असी ओल्ड एज पैंशन दिनने हैं ओव चारे सड़े बिजर्ग बैंकांच खरजर खुरा हैं देशी के उनना नुकार जाके साड़ा बच्चा एक जाके उनना को गूठा लवा कि हाथ चे डेड़ जार प्या एक समय था जब जालंदर का गाउं संसारपुर देश के ऐसे गाउं में शुमार था जिसके 14 खिलाड़ी भारती होकी ओलंपिक्स में खेलते थे 14 ओलंपियन संसारपुर के एक ही परिवार से समंध रखते थे इसी कारण इस गाउं को होकी का नरसरी भी कहा जाता है होकी की नरसरी कहे जाने वाले इस गाउं में आज भी बच्चों को होकी खेलने का बहुत शौक है और वे चाहते हैं कि गाउं के बाकी वरिष्ट खिलाडियों की तरह वे भी होकी के सितारे बने लेकिन आज आलम यह है कि होकी की नर्सरी कही जाने वाले इस गाउं में इन बच्चों को होकी सिखाने वाला एक भी सरकारी कोच सरकार की और से उपलब्द नहीं करवाया गया जिसकारनीज सिलाके के बच्चों को हौकी की ट्रेनिंग इस गाओं के ही कुछ नौजवान दे रहे हैं इस दुरान हौकी खेलने वाले बच्चों का कहना है कि कई महिनों में उनके कोच की ट्रास्फर हो गई थी जिसके बाद जून महीने से लेकर वे अब तक बिना कोच के ही होकी की प्रक्टिस कर रहे हैं। इसलिए बच्चों ने सरकार से गुहार लगाई है कि सरकार उन्हें कोच उपलब्द करवाई। जालंदर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट। सर्फ संसार पर होकी दा मक्का है, होकी दा कार है, होकी दा बगीचा है। सो इने दुनिया तो सब तो जाजा खडारी पैदा की तेने, 14 अलंपी खडारी पैदा की तेने, 30 इंटरनेशनल, 120 नेशनल, सिर्फ पंजाब नहीं, 20 स्टेट्स वालों खेले ने, आउटसेंडिंग टीम्स, और अपने उनिवस्टी और कॉलेज प्लेयर, और मैंनू इस प सपोर्ट्स और इंडियन एक्सपीरिशन, संसार पो, मिल पैंड़ वाले के अपनी मा बुली जे कताब के उनू लख दे, ते मैं उते हौकी जाकार संसार पो, 444 हवे लिखी, किदा पैंड़ बनेया, किदा होकी उठी, उना प्लेरां बारे लिखेया, के साथे पैंड़ किदा होकी खटारी, 14 जे साथे लंपिक प्लेर होए ने, और 15 मैडल आए ने, 8 गोल्ड, 1 एक सिल्वर, 6 ब्राउन, सो 15 मैडल में लखेया, 100 सार को और नी तुटना, वह दो पैंड़ होए ने, खुसरप पोर भी है, उनों दे भी 6 प्लेर होए ने, 7 प्लेर होए उनों को मै कुसरप मिठापर्दी भी प्लेर होए ने, मैं कौंगा कि बहुत चंगी काला कि बाकी पिन्ना जे केडिमी हैं, साथे पेंड़ केडमी नहीं है, परली काला क्यों नहीं साथे पेंड़ केडमी, मैं काओंगा, और दुजी या के साथनू, फुल स्टेडियम चाहिए दाया, और वह उसानु गौर्मनेंट आप गौर्मेंट इड़े पेंड़नेंटेगा बिच्वारमेंट चाहिए रिष्च कारोंगा, क्यों अजुए गजंपल पेस किती है, साथे को पालना बदाउट को आ इने प्लेर पादागीते, सो ओ जो सानु जेके लीज ते जगा मिले, मैं था में आवे सेंटर गोर्म में जढ़ा है और इन्सीजूट बनना चाहिए लिए पने पंजाब जिलंडर चाहिए पर क्यों नहीं संसाथ पुल बन सकते ए इस जड़ी मिटी है परमातमा निसानों केंदे दुनिया घ्र घ्र अमदान है जिंदगी जिंदगी यह आपना साफ उस परमात्मा निसानों इथे जड़ी जगाया, वो तू भी वहनु दिती है, पर उदे उल्ट, संसारपुर उखडारियां ने उस दा जबाब देता के कलाकर खडारियां ने संसारपुर दना दुनिया दे नक्षे दी लिहां ते लियां दा है, तो गौर्मेंट उ मैं आ रही मुश्किलों को लेकर, पंचाब राज्य अल्फ संख्या कमिशन के चेर्मेन प्रोफेसर एम्यूनल नाहर की और से नाभा में विशेश तोर पर नाभा प्रशाशन और क्रिश्चन भाईचारे के पास्टरों के साथ मिटिंग की गई, इस मौके पर पिछले लंबे स में से क्रिश्चन भाईचारे को बड़ी समस्या आ रही थी, कि अगर किसी क्रिश्चन भाईचारे की अच्छानक मौत हो जाती थी, कि उसे दफनाने के लिए पट्याला में ले जाना पड़ता था, जिसको लेकर चेर्मेन द्वारा घंभीर नोटिस दिया गया, और उन्हो को लेकर सक्त अलोचना भी की, और कहा कि जो भी दोशी इस घटनाओं को अन्जाम दे रहे हैं, उन्हें किसी भी कीमत पर बक्षा नहीं जाएगा, नाबा से हल्चल के लिए राहुल खुरानना की रिपोर्ट पहली बार मैं इस नाबे विच्च आया, और नाबे विच्च साथे कट गिंती दे लोग डिड़े ने, मुसलिम पाइचारा और क्रिस्चिन पाइचारा दे, काफी लोग डिड़े थे रह रहे ने, और काफी समय तो एक दो चीजा दियो मांग का रहे ने, जिनना विच्च कवरस्तान नो लेके, और कुझे ऐसे कवरस्तान इश्यों नो ही लेके कोई डिस्प्रूट जेड़े वो चादरे थी, मेरे के खलाकी फर्ज बंद है कि इनना प्रॉब्लम्स नो आके बैट के सोणके इनना नो जालम कीता जाली, जो तो तक कवरस्तान वाली गहल लेगी है, कवरस्तान एक फंडामेंट राइट्स है, मौले के दिकार है, और अउनरेबल हाई कोट ने वे इस चीज़ नो डेकलेर कीता हुआ, कि एक गौवर्मिन्ट दी जड़िया, मौरल ड्यूटी बन दी है, कि क्रिश्चिन पाहिचार है और मौलम पाहिचार है, यह प्राब्लम नूर जालम कीता जाएवें। इवन इस इस आल्सो डिरेक्शन ओफॉनरेबल हाई कोट टू दी गौवर्मेंट, कि जित्थे भी एक र्कौइर्मेंट है, समाज सेवी संस्ता, Humanity NGO की तरफ से जालंदर में 2 अक्तूबर को नेत्रदान शिविर और कॉर्नियल प्रत्यारोपन का शिविर लगाया जाएगा। पंजाब प्रेस क्लब में एक प्रेस वार्तकर इस समंध में जानकारी दी गए। इस समंधी जानकारी देते हुए प्रधान संजीवा थमन ने बताया कि नेत्रदान महादान उनका नारा है। कैम्प का योचन 2 अक्तूबर को श्री गीता मंदिर माडल टाउन में किया जाएगा। संस्था के अध्यक्ष ने बताया कि कैम्प लगाने का मुख्य मकसद मानबता की सेवा है। जो कि उनकी संस्था हर साल करती है और आगे भी निरंतर करती रहेगी। इस अफसर पर सोनिया चावला, शिल्पी धीर, डॉक्टर अनू, डॉक्टर श्वेतानन्दा, अन्शु चोपडा, अतुल अरोडा, जुगनु चोपडा, विकास डांडा, सिम्रंजीत सिंग, राजु मकड, गुर्शरन सिंग, हर्मीत सिंग, वरुन तलवार, निधी सर्वन कुमार और डिंपल बेदी भी महजूद रहे, चारंदर से पंकट शर्मा की रिपोर्ट, आज अपने कुरुप के साथ, आप सब के आगे हाँ चोड़ के विल्ती करना चाते हूं, कि दो कूबर को हम आई डूनेशन केंप लगाने लगे हैं, तो मैं चाती हूं कि सभ और अगर पाटडान कर देंगे हैं, तो इसको कुछ नखसान नहीं होने लगा हूं, आखों से तो दो ही पचेंगे, एक इनसान की दो आखेंगे हैं, वो दो लोगों को जैंगे, दो लोग पुरी दुनिया की रंग देख सकते हैं और अब अंत में हल्चल की गतिविदियों पर एक नजर फिर से अम्रिस्तर के स्प्रिंग डेर सेनियर सेकेंडरी स्कूल को बम से उडाने की धमकी का आया मैसेच, पुलिस ने स्कूल के दो छात्रों के खिलाफ मामला किया दर्ज, एक के पिता को किया ग्रिस्तार अम्रिस्तर के वेरका में एक निजी स्कूल के प्रिंसिपल पर दादा और पोते के साथ मार्पिट के लगे आरोप, प्रिंसिपल ने आरोपों को सिरे से नकारा जिला जालंधर प्रशाशन की और से गुरु गोविन सिंग स्टेडियम में जंगे सारागडी नाटक का किया गया आयोचन, जालंधर वासियों को करवाया वीरों की शहादत से अवगत इसके साथ ही अब तक की गतिविदिया समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहे हल चल